एमपी के सुरेरी थाना क्षेत्र के एक गांव में विवाहिता अपने पति के साथ आराम से कमरे में सोती है। दोनों राजी खुशी से हैं। उनके बीच किसी तरह की न तो लड़ाई होती है और न ही दोनों में ऐसा कुछ विवाद है कि वो एक दूसरे की जान लेने पर आमदा हो जाएं। लेकिन पत्नी रविवार की भोर में जगती है और उसके दिमाग में पति को जान से मारने का भूत सवार हो जाता है। जो पत्नी पति का थोड़ा सा दर्द भी नहीं बर्दाश्त कर पाती थी, आखिर उसने पति को जलाकर मारने का प्लान कैसे कर लिया? ये बात हर किसी को हैरान कर रही है। लेकिन पत्नी ने पति को जलाया भी और इस बात को उसने कबूल भी किया कि उसी ने पति को आग के हवाले कर दिया। इतना ही नहीं, पूरे समाज के बीच में वो सबसे माफी मांगती रही। जी हाँ, पति बेधड़क होकर बिस्तर पर चैन की नींद सो रहा था। भोर का वक्त था, वो और भी गहरी नींद में था। इसी बीच पत्नी उठती है, अपनी नई साड़ी निकालती है, उसे केरोसिन में डुबो देती है। पूरी साड़ी पति के शरीर पर फैलाकर उसे माचिस की तीली से जला देती है। इतने में पति की नींद खुल जाती है। वो शोर मचाता हुआ भागकर घर से बाहर निकला। किसी तरह से आग की जद से खुद को बचा सका। तब तक शोर सुनकर आसपास के लोग भी जुट गए। पत्नी से हत्या के प्रयास की वजह पूछने लगे तो उसने कुछ नहीं बताया, बस माफी मांगने लगी। ससुराल पक्ष के लोगों ने माई के पक्ष को इसकी जानकारी दी तो वे भी सकते में आ गए। दोनों पक्षों में पंचायत चल रही है। आसपास के लोग भी पत्नी को भला बुरा कहने लगे। पति ने सबके सामने पत्नी से इस दुस्साहस की वजह पूछी तो उसने कुछ नहीं बताया, बस अपने कुकर्म की बात कबूल करते हुए माफी मांगती रही। ससुराल पक्ष आरोपी को साथ रखने को तैयार नहीं थे। हालांकि देर तक पंचायत किसी नतीजे पर नहीं पहुंच सकी। एसओ अरविंद सिंह ने बताया कि घटना की जानकारी नहीं है, अगर तहरीर मिलेगी तो कार्रवाई की जाएगी। पति भी नहीं समझ पाया पत्नी के इस कारनामे की वजह। इधर पत्नी के इस कारनामे की जानकारी पति को भी नहीं रही। वो भी नहीं समझ पा रहा कि आखिर उसके साथ पत्नी ने ऐसा क्यों किया। उसका कहना है कि दोनों राजी खुशी से रह रहे थे। पत्नी के मन में कौन सी बात घर कर गई ये वो नहीं समझ पा रहा है। इस घटना की चर्चा गांव में तेजी से हो रही है। कहीं पत्नी पर किसी का साया तो नहीं। पड़ोस के लोगों की माने तो पत्नी कुछ दिनों से ऐसा व्यवहार करती थी, उसे देखकर लगता था कि वो खुद के दिमाग से नहीं बल्कि किसी और के इशारे पर काम कर रही हो। कभी कभी रात में उसे नींद न आना, रात में उठकर घर के काम करने लगना, तेज आवाज में ही रातों को गाना गाना और खूब हंसना, ये सब आदतें सोचने पर मजबूर करने लगती कि इसके ऊपर कहीं कोई बाधा तो नहीं है। लेकिन रविवार की भोर में जब उस महिला ने पति को ही जला दिया तो पूरा इलाका इस घटना से हैरान हो पड़ा। घर वाले तो अब उसको रखने से भी इनकार कर रहे हैं। उनका कहना है कि अब इसके हाथों से कुछ भी हो सकता है, हमें इस पर भरोसा नहीं रहा।